हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back once again on my channel. मैं हूं किरण। दोस्तों, आज फिर से मैं आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन हेयर केयर डीआईवाई लेकर के आई हूं, हेयर केयर ऑयल लेकर के आई हूं, जिससे आपके बालों से रिलेटेड हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होगा। बालों का टूटना झड़ना बिल्कुल कम हो जाएगा, आपके बालों की ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी होगी। एक्सट्रीम जो कंडीशन वाला ग्रोथ होता है ना, वैसा ग्रोथ होगा, आपके बाल बहुत ही खूबसूरत हो जाएंगे। फ्रेंड्स, कुछ दिन ये तेल लगा के देखिए, आपको बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, आज मैं आपको बता रही हूँ जो मैजिकल हेयर ऑयल है वो हमारा होगा अनियन ऑयल। बिल्कुल अलग तरीके से कि प्याज का तेल आप घर पे किस तरीके से बनाओ कि आपके बालों से में ज़्यादा से ज़्यादा इसके फ़ायदे हो और आपके बाल बहुत ही सुंदर हो। तो दोस्तों, आपको पता है कि प्याज के बहुत फ़ायदे होते हैं। प्याज का रस जो है हमारे बालों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। किसी न किसी प्रकार से प्याज का रस का इस्तेमाल आप अपने बालों के लिए कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं प्याज का रस का इस्तेमाल प्याज का तेल बनाने के लिए करूँगी। तो किस प्रकार करना है आप आज के इस वीडियो में पूरा वीडियो देखिएगा तो आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले ये जो प्याज है ना, उसके छिलके को हमने काफ़ी अच्छे से निकाल दिया है और उसके बाद प्याज को इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में आपको कट कर लेना है दोस्तों। छोटे छोटे पीसेस में कट करने के बाद दोस्तों आपको लेना है कोकोनट ऑयल। दोस्तों, कोकोनट ऑयल तो आपको पता है कि कितने फ़ायदे होते हैं हमारे बालों की ग्रोथ में, बहुत ही अच्छा होता है, हमारे बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छा करता है। रातों रात हमारे बाल की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है, बालों को नरिश करता है। और अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई है, रफ़ है, दोस्तों कोकोनट ऑयल लगाना शुरू कीजिए, आपके बालों की हर समस्या का समाधान सिर्फ और सिर्फ कोकोनट ऑयल से मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों, कोकोनट ऑयल से जो है उतना अच्छा तो नहीं हो पाएगा जितना कि मैं आपको आज इस मैजिकल ऑयल को बताने से बताऊंगी कि दोस्तों आपको कोकोनट ऑयल में क्या एक दो चीज़ मिला करके उसको अपने बालों पे लगाएं कि आपके बाल को और भी ज़्यादा फ़ायदा हो। तो मैंने यहाँ पे लिया है कोकोनट ऑयल और उसमें डाला है हमने कटे हुए प्याज। अगली सामग्री आपको लेनी है, ये हमारा होगा दोस्तों, ये हमारा है आ, इसको हम जो है करी पत्ता बोलते हैं। साउथ की सबसे बड़ी जो है डिशेज़ में एक होता है जो वेज में होता है। करी लीव्स का बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। लाइक करी लीव्स हमारे हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। इसके दो तीन पत्तियां अगर आप रोज़ाना खाओगे तो आपको जो हेल्थ से रिलेटेड कोई भी इश्यूज़ नहीं होंगी। आपके बालों में बहुत ही अच्छी जो है चमक रहेगी, आपके बालों के साथ साथ आपकी स्किन की भी चमक बढ़ती रहेगी, आपको डायबिटीज़ की शिकायत है वो भी कंट्रोल में रहेगी, स्किन से बहुत सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगे, आपके पेट के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों। तो दोस्तों, करी लीव्स को किसी न किसी प्रकार से आपको यूज़ करना चाहिए। करी लीव्स से हमें गैस भी नहीं बनती है, तो इसलिए दोस्तों करी लीव्स का इस्तेमाल आपको खाने पीने की चीज़ों में भी इस्तेमाल करना चाहिए और उसके साथ साथ ही करी लीव्स का इस्तेमाल आप अपने बालों के लिए कर सकते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से हमने करी लीव्स को अच्छे से पत्तियां इसकी निकाल ली हुई है। यहाँ पे नॉर्थ में थोड़ा सा मुश्किल होता है करी लीव्स मिलना, हर जगह नहीं होता है, लेकिन अगर आप साउथ में हैं तो साउथ में दोस्तों हर शॉप पे हर जो जो भी वेजिटेबल की शॉप है वहाँ पे करी लीव्स ज़रूर से ज़रूर मिलते हैं। और दोस्तों आपको अपने फ्रिज में ज़रूर रखना चाहिए करी करी लीव्स के पत्ते, हमारे लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। इसको जो है मीठी जो है नीम की पत्तियाँ भी बोली जाती है दोस्तों। काफ़ी अच्छा होता है, इसके बहुत फ़ायदे हैं, हर तरीके से फ़ायदेमंद होता है, खाने की हर रेसिपीज़ को जो है टेस्टी बनाता है। तो सबसे पहले स्टेप में आपको क्या करना है, करी लिप्स डालने के बाद दोस्तों काफ़ी अच्छे से प्याज और ये जो हमने ऑयल बनाया है, ये जो हमने करी लीव्स डाला है तेल में, सरसों के नारियल के तेल में, उसको काफ़ी अच्छे से कम से कम आठ से दस मिनट तक आराम से मीडियम से लो फ्लेम पे इसको उबलने दे। उबलने में क्या है दोस्तों, बहुत सारे लोग फास्ट स्पीड करने के चक्कर में बहुत ही जल्दी गैस को तेज़ कर देते हैं, जिससे क्या होता है सभी चीज़ें जल जाएगी आपकी और इसके जो बेनिफिट्स है आपको जो तेल में नहीं मिल पाएगा। इसीलिए आपको काफ़ी अच्छे से कम से कम इसको 10 से 12 मिनट तक बहुत ही कम गैस पे इस तरीके से मीडियम से भी लो जो फ्लेम होता है, लो फ्लेम पे इसको पकाना है, ताकि सभी चीज़ें का जो गुण है वो इस तेल में आ जाए और ये तेल एकदम मैजिकल बने। तो इस तरीके से चलाते हुए आपको कम से कम 10 से 12 मिनट तक इसको पकाना है और उसके बाद आप देख सकते हैं इसका कलर कितना बढ़िया सा हो चुका है, यानी कि एक बिल्कुल गोल्डन वाला ब्राउन जो होता है ना वैसा हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा इसको जलाना नहीं है, नहीं तो तेल से एक अलग से जली जली प्याज की स्मेल आएगी, तो वो नहीं करना है आपको, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पकाने के बाद काफ़ी अच्छे से इसको तेल को निकाल ले, छान करके, स्टैंड करके इस तरीके से दोस्तों। अब ये जो करी लीव्स और प्याज में तेल बचा हुआ है, आप चाहें तो उसको वेस्ट नहीं करना चाहते हैं तो कॉटन ले ले, कॉटन को डैब डैब करके उसके अंदर लगाइएगा तो एक्सेस ऑयल जितना भी होगा वो सब आपके कॉटन में आ जाएगा और उसी सेम कॉटन से आप अपने बालों में तेल लगा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे तेल को अच्छे से ठंडा करने के बाद इस्तेमाल करें, हल्के गुनगुने तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगली सामग्री इसमें ऐड करनी है आपको कैस्टर ऑयल। करन कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल दोस्तों। अरंडी का तेल हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी मैजिकली काम करता है, हमारे बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छा करता है, गंजे सर पे बाल उगाने की शक्ति रखता है कैस्टर ऑयल, जो कि इसको अरंडी का तेल बोलते हैं। सभी जितनी भी तेल या जितनी भी सामग्री आपको अलग सा लगे, सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको कहीं भी नहीं मिलता है डिस्क्रिप्शन से इसको परचेज़ कर सकते हैं। तो एक चम्मच यहाँ पे कैस्टर ऑयल डाल दे। कभी भी कैस्टर ऑयल ऐसे ना लगाएं, इसको किसी न किसी ऑयल में मिक्स करके लगाया जाता है, क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी होती है, जो बहुत ही ज़्यादा चिपचिपाहट भरा होता है। तो इसलिए तेल में इस तरीके से मिला करके लगाएं और ये तेल आपका मैजिकल बन जाएगा। तो दोस्तों आपको लगाना किस प्रकार से है तेल, जैसे ही आप लगाते हैं वैसे ही लगाएं, लेकिन कोशिश करें कि डीप ऑयलिंग करें, बालों की जड़ों से, बालों की स्कैल्प से काफ़ी अच्छे से मालिश करते हुए ऑयलिंग करें, क्योंकि जितनी प्रॉब्लम्स होती है हमारे जड़ों में शुरू होती है, तो जड़ों में तेल को काफ़ी अच्छे से पचपचा के जिसको बोलते हैं ना, एकदम काफ़ी अच्छे से लगाना है। वीक में जब भी आप लगाएं, दो बार तीन बार जब भी आप लगाते हैं अच्छे से लगाएं और कोशिश करें कि इस तेल को ज़्यादा से ज़्यादा बना करके रखिए, किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रखिए, महीनों तक तेल रह जाएगा।
बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और उसको जब भी आपको लगाना है थोड़ा सा किसी भी कटोरी में, बोल में निकाले और फिर इसको काफ़ी अच्छे से आपके स्कैल्प से लेके पूरे बाल की जड़ों तक लगाएं, अच्छे से लगाएं दोस्तों, बिल्कुल जो पचपचाहट वाला होता है ना वैसा लगाएं। और उसके बाद अच्छे से कम से कम 10 से 15 मिनट तक तेल लगा के मालिश करें। बहुत सारे लोग मालिश नहीं करते हैं, मालिश करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी आप ऑयल लगाते हैं मालिश ज़रूर करें। 10-15 मिनट तक मालिश करने के बाद आपको इस तरीके से कम से कम 2 घंटे रखने हैं, कम से कम 2 घंटे रखें, अदरवाइज़ आप रात में लगा करके फिर अगले दिन जो है आप शैम्पू कर सकते हैं। तो मैं यहाँ 2 घंटे लगा करके और फिर शैम्पू करूँगी। शैम्पू जो है दोस्तों कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, जो भी आप यूज़ करते हैं, लेकिन जो मैं यूज़ करती हूँ वो रिकमेंड मैं सबको करती हूँ। मैं करती हूँ नेचर श्योर का जोंक शैम्पू, जो कि आपको लिंक हमेशा डिस्क्रिप्शन में रहता है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। हर वीडियोस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालती हूँ। काफ़ी अच्छा होता है हमारे बालों के लिए और हमारे बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छा करता है और हमारे बाल से रिलेटेड बहुत सारी समस्याएँ भी दूर करता है। तो इस तरीके से आपको शैम्पू करने के बाद पहले बार के इस्तेमाल से फ़र्क दिखेगा, आपके बाल बेहद लंबे दिखेंगे दोस्तों, काले, मुलायम, घने, हर तरह का प्रॉब्लम सॉल्व होगा ये डी आई वाइज लगा करके, ये ऑयल लगा के। तो वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों? अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब।